नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आप सभी का स्वागत है और आज के इस वीडियो में हम आपके साथ एक नए टोटके को बताने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो को आप सभी लोग लास्ट तक देखिएगा। वीडियो पसंद आती हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तो दोस्तों, नया साल आने वाला है और आज के इस वीडियो के माध्यम से हम आपके साथ एक नए टोटके को शेयर करने वाले हैं। नए साल को सुखी और खुशहाल बनाने के लिए लोग तरी तरीके के उपाय और टोटके करते हैं। अगर आपकी कुंडली के ग्रह नक्षत्र ठीक नहीं है तो नए साल में आप ज्योतिष शास्त्र के कुछ असरदार टोटके आजमा सकते हैं, जिसमें हरी इलायची से जुड़े उपाय काफ़ी ज़्यादा असरदार माने जाते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हरी इलायची के ये उपाय ग्रहों को शांत और मजबूत करते हैं। छोटी सी इलायची न केवल खाने में स्वाद और खुशबू बढ़ाती है, बल्कि इससे जुड़े ज्योतिष उपाय भी विशेष लाभ दिलाती है, जो कि आपकी ज़िंदगी को काफ़ी ज़्यादा खुशबूदार बनाती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हरी इलायची के कुछ अचूक उपाय घर की दरिद्रता भगाने का काम करती हैं। ये टोटके काम में आ सकती हैं, अड़चनों को भी दूर कर सकती हैं। तो आइए जानते हैं नए साल को खुशहाल बनाने के लिए आप हरी इलायची के इस्तेमाल से किस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए दोस्तों, इन टोटकों को आपको विशेष लाभ के लिए यूज़ करना है नए वर्ष के लिए। कार्यों में अड़चन आ रही हो तो एक लोटा जल में दो इलायची डालकर इसको आपको उबाल लेना है। जब ये उबल कर आधा हो जाए तो इसे बाल्टी में डालकर इस पानी से आपको स्नान करना है। स्नान करते वक्त ओम जयंती मंगला काली भद्र काली मंत्रा का आपको जाप करना है। इलायची के ये खास टोटके शुक्र को मजबूत करते हैं और आपको कार्यों में सफलता दिलाते हैं। किसी तरीके की आर्थिक संकट, मतलब आपको कोई भी तरीके की आर्थिक संकट हो रही है, आप परेशान हैं या फिर आपके हाथ में पैसे नहीं टिक रहे हैं, तो आप अपने पर्स में पांच हरी इलायची रखें। पांच हरी इलायची आपको अपने पर्स में रखना है। ऐसा करने से आपकी आय बढ़ती है और खर्च में कमी आती है। किसी गरीब को एक सिक्का दान के और उसके साथ एक हरी इलायची खिलाने से दरिद्रता दूर होती है। गुरुवार के दिन गुरुवार के दिन पांच छोटी हरी इलायची को पीले कपड़े में बांधकर किसी गरीब को आपको दान करना है। ये उपाय कम से कम पांच गुरुवार करने से मनचाहा वर मिलता है। अगर आपकी शादी नहीं हो रही है, आप अपना बहुत कोशिश कर रहे हैं, तो इस उपाय को ज़रूर करें। बड़ के पत्ते पर पांच मिठाइयाँ और दो इलायची रखकर इसे पीपल की पेड़ के नीचे रख दें। घर आते समय इसे पीछे मुड़कर आपको बिल्कुल भी नहीं देखना है। ऐसा करने से शिक्षा में सफलता मिलती है। नौकरी में तरक्की या व्यापार में आपको सफलता नहीं मिल रही है, आप चाहते हैं कि आपको नौकरी में तरक्की मिले या व्यापार में सफलता मिले, तो आपको क्या करना है, एक हरे कपड़े में इलायची को बांध कर रात में तकिए के नीचे रख कर के सो जाना है एंड then आपको मॉर्निंग में किसी बाहरी व्यक्ति को खिला देना है। ऐसा करने से आपको जल्द ही सफलता मिलती है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में इतना ही। इसी के साथ जय हिंद, वंदे मातरम।